केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र असीसी में मांट कर्मरल की एक बच्चियों की मौत हो गई थी तो बता दे कि भागलपुर शहर में डेंग्यू से बच्चे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं पूरा डेंग्यू वार्ट बच्चों से खचाखच भरा हुआ है 24 गंटे में 19 मरीज मिले हैं जुन में से 16 मरीज JLNMCH तो वही 3 मरीज सदर अस्पतार में मिले हैं डेंग्यू का असर अब ज्यादा छोटे छोटे बच्चों पर पढ़ रहा है JLNMCH के फैब्रिकेटर वार्ड में 6 महिने का बच्चा मिला है वही पे 6 महिने से 10 साल तक के कई बच्चे भरती हैं मौतों की बात करें तो दो बच्चे समेथ 5 लोगों की मौत की वज़ए डेंग्यू पुष्टी की गई है तो वही 6 लोग ऐसे संदिक्द हैं जुनकी संदिक्द मौत हुई है जुन में डेंग्यू के लक्षन थे बीतशनिवार को भीकन पुर निवासी महिला की मौत हुई थी मौत के बाद महिला का एलीजार रिपोर्ट आया एलीजार रिपोर्ट पॉजिटिव है सबसे ज्यादा डेंग्यू के मरीज़ पटना के बाद भागलपुर से मिले हैं अब तक यहां करीब 600 मरीज मिल चुके हैं जे एन एनम सी एच के आईसी ओ में डेंग्यू से पीरित एक जज़ का इलाज तो वहीं फैब्रिकेटेड वर्ड में डीपी आरो की पतनी का इलाज चल रहा है जलादिकारी के कड़े होने के बाद इस शहर में फॉगिंग अब सही तरीके से कराईच रही है शहर में इतने मरीजों के मिलने की बड़ी वज़ है नगर निगम का उदासी न्रवईया लग रहा है जहां पे जगर जल जमा हो रहा है फॉगिंग नहीं करा इज़वाने से डेंग्यू का प्रकोब बड़ा है तो वहीं जिलादिकाय सुबरत कुमार सेन ने कहा कि माया गंज अस्पताल और सदर अस्पताल दोनों में डेंग्यू बिमारी को लेकर बच्चों की संख्या बढ़ रही है लेकिन विवस्ता भी दुरुस्त है बारिश के चलते ये मच्छर जन बिमारी लोगों में फैली है लेकिन इसके रोख थाम के लिए स्वास्ति भाग फूरा प्रयास रथ है अब आप देखेंगे तो एक प्लैटू की स्थिती आ गई है मामले घटने स्टार्ट हो गए है किसी दिन थोड़ा बढ़ जा रहा है लेकिन जो पीक दस दिन पहले था उससे लगातार जो है मामला घट रहा है और इसमें स्वास्ति भाग भी अपर मुक्सची महोदे का प्रति दिन संप्रति दिन की समिक्षा हो रही है सिविल सर्जन और मेडिकल कॉलेज के प्रिंसपल प्रभंधक अस्पताल के सभी लोगों के साथ हम लोगों ने जो हम लोगों का एक प्री फैबरिकेटेड अस्ट्रक्चर जो बना था कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए उसमें भी हम लोगों ने एसी अस्थर से नमुति प्राप्त करके सौ बेड का वहाँ बढ़िया बना दिया है और काफी अच्छे से वहाँ इलाज भी चल रहा है इसके अतरिकती इमर्जेंसी में HDU में ICU के कुछ वार्डों को भी हम लोगों ने डेडिकेट कर दिया है तो कहीं कोई समस्या नहीं है लोगों को भी थोड़ा सा प्रिकॉसन लेना चाहिए चौक चड़ाओं पर भी हम लोग प्रचार प्रसार कर रहे हैं कुछ पैंफिलेट वगर हम लोगों डिस्ट्रिब्यूट कर रहा है अभी तो करेब करेब जाज घरवाले वो लोग डाटा दे सकते हैं कि कितने लोगों को नोने इनस्वर्ड किया पोजटिव केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र